Hello friend, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम जानेंगे कि diploma course क्या है, diploma कैसे करें, diploma करने के फ़ायदे, diploma course करने के बाद जॉब मिलती है या नहीं आदि इन्हीं सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो चलिए जान लेते हैं कि diploma course क्या होता है। जैसा कि हम लोग इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में इंजीनियरिंग diploma एक तीन साल का कोर्स है। diploma किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी द्वारा दिया गया ऐसा सर्टिफिकेट होता है जो बताता है कि diploma होल्डर ने इस सब्जेक्ट में पढ़ाई पूरी कर ली है। diploma course करने वालों को अक्सर भारत में जूनियर इंजीनियर भी कहा जाता है। diploma किसी भी सब्जेक्ट से किया जा सकता है और इसके लिए सब्जेक्ट चुनने का जो ऑप्शन है वो भी वैसा ही होता है जैसा कि डिग्री कोर्सेज चुनने के लिए सब्जेक्ट का होता है। यानी जिस कॉलेज या यूनिवर्सिटी से आप diploma course करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप अपना सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो कंप्यूटर ऑपरेटर से diploma कर सकते हैं या इलेक्ट्रीशियन में diploma कर सकते हैं। किस सब्जेक्ट में diploma करना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा ये चूज़ करने के बाद आप उस सब्जेक्ट में आसानी से diploma कर सकते हैं। diploma करने से पहले आपको अपने रुचि का ध्यान रखना होगा, यानी कि आप जिस फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं उसे ध्यान में रखते हुए diploma का सब्जेक्ट चुनें। diploma course क्या है ये जानने के बाद deegre aur diploma mei antar क्या होता है ये भी जान लेते हैं। डिग्री एंड diploma में अंतर, किसी भी सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री या पी एच डी करने के लिए ग्रेजुएशन की डिग्री बहुत ज़रूरी होती है। अगर आप हाई एजुकेशन करना चाहते हैं तो आपके पास डिग्री होना ज़रूरी है। डिग्री में आपको हर सब्जेक्ट की डीप स्टडी कराई जाती है ताकि स्टूडेंट को उस सब्जेक्ट से जुड़ी हर चीज़ों की नॉलेज हो जाए और उस सब्जेक्ट में वो एक्सपर्ट बन जाए। इस डिग्री कोर्स को पूरा करने में समय थोड़ा ज़्यादा लगता है, यानी दो से तीन साल तक का टाइम। अगर diploma की बात करें तो diploma course में किसी स्पेशल सब्जेक्ट के बारे में पढ़ाया जाता है। इसकी ड्यूरेशन कम होती है। इसमें कुछ दिन जॉब या इंटर्नशिप भी कराई जा सकती है। ये सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है। कुछ diploma course छः महीने में पूरे हो जाते हैं, जबकि कई diploma कोर्सेज दो या तीन साल के होते हैं। diploma कर लेने के बाद आप उस सब्जेक्ट से रिलेटेड जॉब्स के लिए आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। diploma course की खासियत ये है कि आप एट्थ क्लास के बाद भी diploma कर सकते हैं और हाई एजुकेशन के बाद भी diploma किया जा सकता है। यानी अगर आप क्लास एट्थ तक ही पढ़े हैं और नौकरी करना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपने समय और इंटरेस्ट के अनुसार ऐसे सब्जेक्ट में diploma कर सकते हैं जिसमें कि आपको जॉब मिल सके, जैसे कि प्रिंटिंग ऑपरेटर, कारपेंटर, वायरमैन आदि। तो इसी तरह से आप क्लास टेंथ लेवल की एजुकेशन के बाद भी machine, electric electric tools, art जैसे कितने सब्जेक्ट में से भी खुद के लिए परफेक्ट ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं।
और अगर आप ट्वेल्थ के बाद diploma करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको computer operator and programming assistant जैसे बहुत से ऑप्शन मिलते हैं। इसके अलावा भी अलग अलग एजुकेशन के अनुसार diploma course के सब्जेक्ट आपको मिल सकते हैं, जैसे कि advanced electronics, desktop publishing operator, electrician, instrument mechanic, mechanic computer hardware. तो आप ये जान गए कि diploma course की कंपैरिजन में शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में कंप्लीट हो जाता है और इससे किसी भी सब्जेक्ट की ऐसी नॉलेज दी जाती है जिससे कि diploma का सर्टिफिकेट पाते ही आपको उस फील्ड में जॉब मिल जाए। आपके इस वीडियो में हमने जाना कि diploma course क्या है, diploma कैसे करें, diploma करने के फ़ायदे आदि। दोस्तों, diploma बहुत ही अच्छा कोर्स है और आपको ये ज़रूर करना चाहिए। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि diploma course क्या है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करें और ज़रूर बताएं, और इसी तरह की नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.